गुटिस कीचिन में खाना पकाई, घर में हेल्दी टेस्टी, खाना बनाए गुटिस कीचिन में एक बड़ फीर आपका स्वागत है, आज मैं बनाऊंगी माचेच्छाल, ये रेसिपी तिकी होती है और इसकी ग्रेवी भी ठीक होती है फीश को पसंद करने वाले लोगों के लिए ये मुँ में पानी लाने वाली एक डीश है और इसे बनाना पेहदा आसान है और बहुत जल्दी भी ये बन जाती है तो चलिए देड़ना करते हुए इसे बनाना शुरू करते है इसके लिए मैंने लिया है छे पीस कातला मच्छी ये अप्रॉक्सिमेट आदा किलो मच्छी है सबसे पहले हम इसे मैटनेट करेंगे तो डालेंगे हाफ टीश्पून हल्दी और एक टीश्पून नमग मच्छी को पड़ इसे अच्छे से लगा लेंगे मैंने अच्छे से मसाले को लगा दिया है अब 10 मिनिट के लिए इसे साइड में रख देंगे और इसके लिए मसाले तरिया करेंगे मैंने दू मीडियाम साइज के टमाटर लिया है दू हरी मिर्च लिया है और लिया है एक इंच का अध्रक का टुकड़ा इन तीनों चीजों को मिक्सर में पीछ लेंगे आप देख सकते हैं इस तरह से पीछ लेना है अब एक कटोड़ी लेंगे इसमें डालेंगे हाप टी स्पोन हल्दी, हाप टी स्पोन लाल मिर्च पाउडर, एक टी स्पोन जिरा पाउडर और मैंने 20 काले मिर्च को दरदर अपीस लिया था इसे भी इसमें डाल देंगे अब इसमें थोड़ा पानी डालके हम इसका एक मिसरन बना लेंगे मसाले में पानी डालके घोल बनाने से पीसे हुए मसाले चैसा सुवाद आता है और मसाले जलते भी नहीं मसाले का घोल तैयार हो गया है अब हम फिश बनाएंगे मैंने कड़ाई को गरम कर लिया है आप इसमें डालेंगे 5 टेबिल स्पोन राई तेल अब कड़ाई और तेल दोनों अच्छे से गरम कर लेंगे तो थीश बिल्कुल नहीं चिपकेगी मैं ओयल गदम हो जाने के बाद मैंने साड़े मच्छी को तेल में डाल दिया है आप एक मिनिट तक मीडियम प्लेम में हमें इसे धुनना है एक साइड धुन गया है हम इसे पलट देंगे और एक साइड से भी एक मिनिट हम इसे फ्राई कर लेंगे आप देख सकते हैं मच्छी कड़ाई में बिल्कुल नहीं चिपकी है हमारे मच्छी अच्छे से फ्राई हो गया है हम इसे निकाल लेंगे अब इसी तेल में हम डालेंगे हाप टीस्पून कलुंजी के दाने एक दस सेकिन तक इसे भूल लेंगे हमने जो टमाटर अजरग और मेश्ची का पेस बना के रखे पे आप इसमें डाल देंगे अब मिडियूम फ्लीम में हमें इसे तक तक पकाना है जब तक टमाटर अच्छी से पकना जाए और इसमें से तेल नरीलिस हो जाए तेल रीलिस हो जाने के बाद हम इसमें हमारा जो मसाले का मिश्रन बनाए थे ओडाल देंगे और उसमें डालेंगे 1 foot टीस्पून चीनी और अटाप टीस्पून नमक अच्छे से निक्स कर लेंगे पर मसाले अच्छे से भून जाए इसके लिए इसे दो मिनिट के लिए ढखकर स्लो कूक करेंगे दो मिनिट हो गया है आप देख सकते हैं मसाले बहुत अच्छे से भून गया है साड़े तेल इसमें से रिलीज हो गया है Correct आप इसमें डालेंगे 1 फूर्ट कप पानी इस रेशीपी की ग्रेवी भीकी बनती है इसलिए इसमें ज्यादा पानी नहीं डालेंगे एक बड़ अच्छे से मेक्स कर देंगे और इसमें उबालाने देंगे उबाल आ जाने के बाद हम इसमें फ्राई किया हुआ फिश टाल देंगे एक बड़ पलट देंगे अब इसमें टालेंगे चीरी हुई तीन हरी मिर्ज और इसे ढखकर पांच मिनिट के लिए स्लो कूक करेंगे पांच मिनिट हो गया है हमारा माचित जल अल्मोस्ट लेडी है एक बड़ हलके हाथों से इसे मेक्स कर देंगे अपने देखा होगा कितनी आसानी से और कितनी जल्दी ये रेसिपी बनके तयार हो गई अब इसे हारा धनिया से गार्निश कर लेंगे ये रेसिपी खाने में इतनी लाजबब होती है जब आप खुद बनाओगे तब आपको पता चलेगा आप गरम चावल रोटी के साथ इसका मज़ा ले सकते हैं मुझे उमीद है ये रेसिपी आपको जरूर पसंद आएगी अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकोन को जरूर दबाए ताकि मैं जब भी नई रेसिपी डालो वो आपको तुरंद मिले अच्छा खाईए सच्त रहिए फिर मिलूंगी ये नई रेसिपी के साथ गुट्टिस की चिन में खाना पकाए खण में हेल्दी टिस्टी खाना बनाए